वीडियो देखने वालो हमारी road trip चल रही है तीसरा दिन चल रहा है और शाम का time हो गया that time होगय है और मेरी एक bucket list में एक Cheese容 क्या थी मैं हमेशा से जब से मैंने चैनल खूला है मैं ऐसे एक धाबा में जाना जाता था जहां के truck driver जाकेखा न हएं वहाँ का खाना लाजवाब होता हो बड़ी रिसर्च की बड़े सारे ट्रक ड्राइवरों से पूछा और ऐसा एक धाबा हमें मिल गया है और हम उसी रूट पे थे तो आईए दिखाते हैं कहां मिलता है ट्रक ड्राइवरों वाला शानदार खाना तो सामने देखिए बेसिक सा रोड साइड हाईवे धाबा जी हाँ आपको कोई साइन बोड नहीं मिलेगा लेकिन लाइट है चमकती हुई देखिए शाइन गरती हुई जो आपको दूर सड़क से इशारा कर देगी कि जी हाँ यहाँ पे है धाबा और धाबे का नाम है निर्मल और यहाँ का मैं आपको लोकेशन समझा दूँ यह देखिए इसके बरापड में बिल्कुल हाईवे है धेर सारे ट्रक खड़े है और पता चला है यहाँ से सिरुफ पाच किलो मीटर की दूरी पे है सरहंद जिहां अगर आप राजपूरा साइड से हाईवे से आएंगे सरहंद से सिरुफ पाच किलो मीटर पहले है निर्मल का धाबा जिहां प्योर वेच दो ड्राइवर भीर हमें मिल गए है और थोड़ा वो दिन से पंजाबी में ही बात करेंगे वीरे केडी रूड़ते गड़िज लाएंगे जलनदीड दिली त。 देली ते तुसी जलनदीड दिली तुसी हुआजी यह रहना ले किते देओ गाडशंकर श्वाड़ जी। इसी रूड़ते ते तु आड़ा रैगूलर रहनदे हैं यह पके से रूड़ जालाऑ पके इसे अब्लेधा होगा फरीस है और फोवोगप शाही पनीर हो गया जै बधिया इस इस रूड़ टो लागे दिली तक ही इस वाड़ पो अनो लगदा या इस तो भी वदिया कोई तापा मिला है इस वाड़ गया इस वाड़ अ जी ए तो लीचे पेश आपके सामने हाइवे का धाबा पिछली बार हमने आपको जम्मू पठानकोट हाइवे के धाबे रिखाए थोड़े कमर्शिल थे लेकिन यह बिल्कुल देशी धाबा है जी हाँ देखिए यहां पर मंजीयों के ओपर लकड के फट्टे लगा के टेबल यहां का फूड और यह देखिए यहां पर हम अंदर आए हैं और अंदर यह पूरी फैमिली यहां पर फूड इंजॉय करते हुए यहां पर सिर्फ ड्राइवर्स ही नहीं यह देखिए हमें फैमिली भी मिल गई है फूड इंजॉय करते हुए पोशिश करते हैं बिना डिस् सब तो वदिया ताम् मखनी तवीर तवानु नहीं लगई बिवानुी? दाल भ्राइ तुछ का रहाarnya है तुछ दाल मखनी यह आठे ले तुछ आड़े थैह टाहरे व्हारे विट इन्शन कार Webb और दूवान फाने की पहने है ते तवानू की पसंद लगे है? मैंनूल अच्छा प्रॉण था दाल मत्नी ते यह जडी पनीर दी सब्जी है अगी में लगी है? अभी गोड़ी बावड़ी है कि वी है अग elephants देक सब्सक्राण के अगी करें अगोड़ी है जरूरी है मैंनू मेरे बढ़े दी दी सिने रिख मेंड बेजी है ग्देन्ASTम रिख मेंनि है अग겠 यह जञी है तुसी रेगुलर रांदे इसे बीख में है भी आदे डչ यह fires अपने फ्रेंज ना ने सारे तब एथे ट्राय किते हो या अच्छा यह बेस्ट दाल उननो इत्थे लग दिया पहले तो आडे तो आडे तो आडे तो आडे नंबर लाके जाओंगा क्योंकि असी तानु एमें बंदा जेहता जो वदिया चीद आ सके ते थैंक यू सो मच अप लग दिया तो लग दिया विए तो तो अझागा ँसारी तो आडे तो आडे तानु आंज तो आडे तो अड़े सारी देने हैं आज तो मैं ना लाग ए तकय किते जा रग गए तो इसस्टे जा रहे हैं छेन ओमतव अ फर्च्टों एन शृतिय। इंड़wn छारे ना ट्ली से शाइपनीर तयार होता हुआ, चोटे चोटे पनीर के टुकड़े और टमाटर प्याज का मसाला जा चुका है और यह बारीक पनीर जा रहा हुआ नमक, मिर्चे, मसाले, फल्दी यह क्या था? यह क्या है? दूत्र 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 अरे वाह दूत्र डाल गे बनाया जा रहा है है यहां पे शाइबनीर प्राइबने के जाइबने आगे दूत्र डाइबने मोठाश गताईबनीर जब गज़े आदंबने जाएबने जाएबने जाइए यह दिटीं तो लीजे हमारे लिए बनते हुई डाल मखनी पनीर और ये डाल गई जो डाल तड़का है इनकी अलड़ी रेडी है इसमें थोड़ा सा मसाला है टमाटर प्याज का तड़का जिसे कहेंगे महग बड़ी प्यारी पता लग रहा है कि धावा की खाने की कुछबू है तो लीजिए तड़का लग गया है दाल भी तयार है अब दाल प्राइक है अब ये क्या है डेसी की वारा है वारा है मक्षन गया पहले क्रीम गई है उसके बाद डेसी की वारा हूं तो मंजा मेरा अब प्रूंच सज गया है जी हाँ मंजी पे बैठा हूँ और एक दम फटा सजा हुआ है लाइए क्लोज अप लाइए आपको सबसे पहले जो सबसे तारीफे मिली है यह डाल देखिए और इस डाल की यह कैमरा आपको खुश्बू सुंगा नहीं सकता लेकिन मैं यहां बैठा हूँ इतनी प् प्राठा पंगाली है हरी मिर्चे है और यह इनका अचार है अचार देखते हैं यह बाई टिपिकल पंजाब स्टाइल बजारी अचार इसको अभी देखते हैं बाद में दाल पे करते हैं अटा हमने आपको यहां पे कुस्टमर्स की तारीफे भी सुनवा दी है यह तो सबसे पहले लच्छे पराठे के साथ हम करेंगे ट्राइ दाल मखनी का यह देखिए हरी मिर्चे भी इसमें डली हुई है अगर आपको दिख रहा है हरी मिर्चियरी हरी मिर्चियरी तो अच्छे से बढ़िया से स्पाइसी तड़का लगाया गया इसको एक बाइट में यह चीज एक्स्प्रेंग कर सकता हूं कि आगे से इस रूट पे अगर मुझे खाना खाना होगा तो मुझे पता है मैंने कहां रुकना है दिस डाल इस अमेजिक यह डाल मखनी है लेकिन बटर बहुती नॉमल है ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा क्रीमी है बहुत ज़्यादा बटरी है दाल का अपना जो टेस्ट वो है देसी पंज दाल का है वो है तड़का ला जवाब है मेरी तरफ से थम्स अप वाली दाल है चलो जी शाही पनीर देखते है और शाही पनीर इनका शकल से ही आप जज हुज कर सकते हैं कि जो रेस्टूरेंट नहीं है, शाही पनीर, खुश्बू ला जवाब, अलके-लके माइड मसाले हैं, जो इनोंने दूड डाला था, वो ग्रेवी बनाने के लिए उनोंने, वो बहुत अच्छा कॉंबिनेशन है, स्पाइसी नहीं है, मसालेदार नहीं है, माइड मसाले हैं, लच्छे परांठे के साथ बड़िया कॉंबू है, अगर इन दोनों चीजों की बात करेंगी, दोनों में सबस्वे पसंद मुझे क्या आया, मुझे दाल मकनी बहुत ज्यादा स्वाल लगी, तो नीर भी अच्छा ह आफ दी ट्रिप है मेरे लिए, अनन्द आ गया, दिल को सुकून मिला कि वही अराम से बैढ़ के कोई बढ़िया स्वाजिश चाही है, ये धाबा 24-7 है, लोकेशन आपको मैंने समझा दी है, आई एक आई एंजॉय करिए और वापस आके मुझे कमेंट्स में जुरू पतान आपका experience कैसा गया, ठैंक यू और हमारे साथ जुड़े रहे क्योंकि अभी भी चोथा दिन बाकी है